नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। जैसे कि अपने Quarter3 Result की सीरीज चली तो उसके अंदर शेषा seshasayee paper paper and board limited का Quarter3 का रिजल्ट कल आया था। Seshasayee paper and board limited का Quarter3 का रिजल्ट कल आया था। तो कल उसके रिजल्ट के बारे में आप कैसे इसका आउटकम रहने वाला है आने वाले टाइम पर, उसके बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो basically company Tamil Nadu based company है, seshasayee paper board and limited, ठीक है। तो बेसिकली पेपर को ये देख सकते हैं आप, एस प्रिंट के एस प्रिंट के नाम से इनका प्रोडक्शन का नाम है प्रोडक्ट का। बाकी ये पेपर मेकिंग है, पेपर जो हमारे E four A four size के पेपर होते हैं, जो बाइंडिंग में पेपर होते हैं। बाकी पेपर यानी पेपर सेगमेंट का कंपनी का काम है बेसिकली पेपर को बनाना, प्रिंटिंग पेपर के बनाना, इस तरह के पेपर की लोगों कंपनी के प्रोडक्शन का काम है। तो कंपनी पेपर मेकिंग के अंदर है। तो चलिए चलते हैं इसका Quarter3 Result कैसा है उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए कल के दिन इसका Quarter3 का रिजल्ट आया था शेषाशाही का। तो देखिए 22 जनवरी, आज है 23 जनवरी और दिन के दो बारह बज रहे हैं। तो मार्केट कल ओपन होता है, इसमें गिरावट देखने वाले, गिरावट की वजह भी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। तो रिजल्ट कल निकल के आया था दिन के 1 बजे। तो अब देखते हैं इसके रिजल्ट का आउटकम कैसे निकल के आया वो देखते हैं। तो सबसे पहले इसकी अर्निंग्स देखते हैं तो कितनी अर्निंग्स कैसे रही है इसकी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए इनकी अर्निंग जो है वो है करोड़ के अंदर, ठीक है, करोड़ के अंदर इनकी अर्निंग्स है। अब चलते हैं इसकी अर्निंग्स कितनी रही है इस क्वार्टर में। इस क्वार्टर में इनकी अर्निंग आई है 337 करोड़ रुपए की। लास्ट क्वार्टर में थी 336 करोड़ रुपए की, लास्ट ईयर थी 167 करोड़ रुपए की। तो ईयर ईयर में देखिए तो अच्छा खासा 50% ग्रोथ देखने को मिली है, बट क्वार्टर क्वार्टर वाइज आपको 2-1% की ग्रोथ देखने को मिली है। ये देखिए इस क्वार्टर लास्ट क्वार्टर लास्ट ईयर थी 167, वो बढ़ के 337, और इस, इस लास्ट क्वार्टर से 336, वो बढ़ गई 337 करोड़। तो देखिए क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़े से इजाफा देखने वाले है, बट ईयर ईयर वाइज आपको 50% ग्रोथ देखने को मिली है हमारे को सेल्स के अंदर। अब चलते हैं इनके एक्सपेंस की बात करेंगे तो टोटल इनको एक्सपेंस हुआ इस क्वार्टर में 329 करोड़ रुपए का। 329 करोड़ का एक्सपेंस हुआ। लास्ट क्वार्टर में 320 था और लास्ट ईयर 160 था। तो ईयर ईयर वाइज अच्छा क्वार्टर क्वार्टर वाइज ग्रोथ देखने को मिली है। एक्सपेंस इनके कॉस्ट ऑफ मटेरियल इनके एक्सपेंस कम हुआ है इस बार को, यानी कि इनका प्रोडक्शन कम हुआ है, ठीक है ना। और बाकी चीज़ों में इनके एक्सपेंस बढ़े हैं, तो वो देखते हैं किस चीज़ के एक्सपेंस बढ़े इनके। चार्जिंग क्या बना है, ट्रेडिंग का इनका चार्ज बढ़ा है इस टाइम पे इनका, और किस चीज़ में इनके चार्ज बढ़े हैं, बस इनके अंदर इसका चार्जिंग बढ़ा, cost of power and fuel, इसके अंदर पावर एंड फ्यूल के अंदर का चार्ज बढ़ा इस बार। तो इनका तीन चीज़ों में पर सेगमेंट में चार्ज बढ़ा है। बाकी एम्प्लॉय फंड इनका कम हुआ है, एम्प्लॉय एक्सपेंस का कम हुआ है। देखिए लास्ट क्वार्टर 22 करोड़ था, वो घट के 20 करोड़ हुआ है, तो ये भी अच्छा खासा इंडिकेशन है। अब चलते हैं इसके अंदर ऑपरेशन प्रॉफिट कितना है इस क्वार्टर में। इस क्वार्टर में इनको ऑपरेशन प्रॉफिट आया है सात सात करोड़ का लास्ट क्वार्टर में था, तैंतीस करोड़ का लास्ट ईयर था सात करोड़ रुपए का। तो quarter quarter by operation profit बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली है। बाकी net operation profit year year by में थोड़ी सी बढ़त देखने को मिली है हमारे को। तो देखेंगे आपको क्वार्टर क्वार्टर बाई भी और ईयर ईयर बाई भी ऑपरेशन प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है। अब आगे का और कैसे रहने वाला वो देखते हैं। तो देखिए इनके नेट प्रॉफिट की बात करते हैं, इस क्वार्टर में इनको नेट प्रॉफिट हुआ फाइव पॉइंट नब्बे करोड़ रुपए का। लास्ट क्वार्टर में पच्चीस करोड़ था, क्वार्टर क्वार्टर बाई बीस बीस परसेंट का आपको ग्रोथ देखने को मिली है क्वार्टर क्वार्टर बाई, और एक परसेंट की बढ़त देखने को मिली है हमारे को ईयर ईयर बाई। तो last last year net profit था फोर पॉइंट फिफ्टी फोर, वो बढ़ के हुआ फाइव पॉइंट नब्बे। तो क्वार्टर क्वार्टर बाई तो गिरावट देखने को मिली, बट ईयर ईयर बाई बढ़त देखने को मिली है हमारे को। अब इसके ईपीएस की बात करेंगे तो इस क्वार्टर में इसका ईपीएस है zero point six nine, zero point six nine EPS हुआ है, और लास्ट क्वार्टर में माइनस में था थ्री पॉइंट जीरो सिक्स और लास्ट ईयर था माइनस में थ्री पॉइंट जीरो थर्टी फोर। तो ईपीएस में बढ़त देखने को मिली हमें। लास्ट क्वार्टर माइनस में था, इस क्वार्टर में प्लस में, लास्ट ईयर भी माइनस में था, इस क्वार्टर में प्लस आया। तो लास्ट क्वार्टर माइनस में टू पॉइंट थर्टी फोर था, बढ़ के हुआ जीरो पॉइंट सिक्सटी नाइन। तो एक इंडिकेशन तो ये हमारे को दिख रहा है कि इसका ईपीएस है वो पॉजिटिव टेरिटरी में आ रहा है, और बाकी वैसा कुछ नहीं है। और बाकी इसका जो है कि ये घाटे में है अभी भी, ठीक है ना। तो ईपीएस हमारा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। अभी हम टोटल इनकम देखते हैं इसका ईपीएस वैसे, सॉरी देखिए हाँ, अब ईपीएस में थोड़ी बहुत बढ़त देखने को मिली इस क्वार्टर में। ईपीएस आया है zero point ninety eight, last quarter में फोर पॉइंट सोलह था वो, और लास्ट ईयर था जीरो पॉइंट पिचहत्तर। तो जीरो पॉइंट पिचहत्तर से बढ़कर जीरो पॉइंट नाइन्टी और लास्ट क्वार्टर में जीरो फोर पॉइंट सोलह से घट के हुआ जीरो पॉइंट नाइन्टी एट। तो बहुत बड़ी गिरावट देखने को मिली हमें क्वार्टर क्वार्टर वाइज। कहते हैं क्वार्टर क्वार्टर वाइज रिजल्ट तो वाकई खराब देखने को मिल रहा है, चाहे वो आप ऑपरेशन प्रॉफिट के लिए, चाहे नेट प्रॉफिट की बात करें, चाहे ईपीएस की बात कर लीजिए। और ईयर ईयर वाइज भी सेम देखने को मिला है। ईयर ईयर वाइज आपको दो या तीन परसेंट बढ़त देखने को मिली है, बाकी गिरावट है। और देखिए इसके अंदर और गिरावट का इंडिकेशन कहाँ से देखने को मिल रहा है, इनके सेल्स के ऊपर। सेल्स में बस थोड़ा सा इजाफा देखने को मिला हमें क्वार्टर क्वार्टर में। ईयर ईयर वाइज सेल अच्छी खासी है, ईयर ईयर वाइज सेल में थोड़ा मेंटेन रखा हुआ है, बाकी ईयर ईयर वाइज सेल में बड़ा देखने को बाकी प्रॉफिट वॉफिट सब डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। अब आगे की टेरिटरी कैसे रहने वाली है, देखिए रिजल्ट मेरे हिसाब से ये खराब है, ज़्यादा ख़राब भी नहीं है बट ख़राब है ये, ठीक है। कंपनी ने किसी तरह की कोई डिविडेंड डील नहीं दी है, ये है इसके अंदर, और कुछ तो अलग से दिया ही नहीं कंपनी तरफ से। अब चलते इसका मार्केट कैप समझते हैं। तो इसका मार्केट कैप है एक हज़ार अट्ठाईस करोड़ रुपये का, स्टॉक पे चला उन्नीस पॉइंट सत्ताईस का, स्टॉक आर ओ सी ई चल रहा है इसका आठ पॉइंट अड़तीस परसेंट का, और बुक वैल्यू इसकी एक सौ चौरासी की है, और रिटर्न ऑफ इक्विटी nine point fifty percent है, और डिविडेंड इसका वन पॉइंट फिफ्टी थ्री परसेंट है, फेस वैल्यू इसकी दो रुपये की है। देखिए कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है, कंपनी ने अपना कर्जा खत्म खत्म करा, कंपनी का ट्रेड कर रहा है बुक वैल्यू जीरो पॉइंट एटी एट पे, कंपनी अपने क्वार्टर क्वार्टर में रिजल्ट अच्छे दे रही है, ठीक है ना। और बाकी आपको मैंने दिखाई दिया इसका क्वार्टर थ्री का रिजल्ट ज़्यादा ख़राब भी नहीं है बट ख़राब है। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न है, इस क्वार्टर में शेयर होल्डिंग सेम पैटर्न रही है। लास्ट क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग थी फोर्टी टू पॉइंट सिक्सटी फाइव, वो सेम है इस क्वार्टर में। लास्ट ईयर लास्ट क्वार्टर में एफ आई एस की होल्डिंग टेन पॉइंट नाइन्टी फाइव थी, वो एफ आई एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है टेन पॉइंट नाइन्टी फाइव से बढ़ के टेन पॉइंट नाइन्टी सिक्स करी है, जीरो जीरो फोर टू फोर से बढ़ के जीरो जीरो टू फोर हुई है। तो गवर्नमेंट की होल्डिंग सेम है और बाकी पब्लिक की होल्डिंग भी zero thirty one point eighty eight हुई है। बाकी ये अब इसका देखते हैं फ्राइडे के दिन के साथ ट्रेडिंग सेशन कैसा रहा। तो फ्राइडे के दिन ये चार ढाई परसेंट की गिरावट के साथ बंद हुआ। ओपन होता है एक सौ सड़सठ रुपये सत्तर पैसे पे, हाई मारा एक सौ इकहत्तर रुपये का, लो मारा एक सौ बासठ रुपये का। फिफ्टी टू हाई है इसका दो सौ अट्ठाईस रुपये अस्सी पैसे का, फिफ्टी टू लो है एक सौ छत्तीस रुपये सत्तर पैसे का। पाँच दिन के अंदर तो इसने हमारे को माइनस में दो परसेंट रिटर्न दिए। वन मंथ के अंदर तो इसने पॉजिटिव में नाइन परसेंट रिटर्न दिए। सिक्स मंथ के अंदर तो चौबीस परसेंट माइनस में दिए। ईयर टू डेट के अंदर माइनस में नौ परसेंट रिटर्न दिए पॉजिटिव में। अब देखिए कब से कंपनी फाउंडेड है, उन्नीस सौ साठ से कंपनी फाउंडेड है और कंपनी के अंदर अब ऐसा आगे की ट्रेडिंग कैसा रहने वाला। चलिए चार्ट पर चलते हैं। तो चार्ट पे एक अलग ही टेरिटरी में शेयर है। शेयर अच्छा खासा डाउनफॉल पे चल रहा है, यानी काफ़ी टाइम से डाउनफॉल दिखा रहा है शेयर, ये देख सकते हैं आप। चौदह जुलाई 2021 के बाद से अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। जुलाई जुलाई के मंथ से अच्छी खासी गिरावट देखना और अभी भी गिरावट है। और कल के दिन जो इन्वर्टेड हैमर बनाई है इसने, तो इसमें गिरावट को तरफ इंडिकेशन करा है इस हैमर ने। तो ये बुलिश बेरिश कैंडल बनाई है और हैमर बनाई है, तो ये गिरावट को इंडिकेशन दे रहा है। तो अभी भी मेरा मानना है कि इसमें आपको बाय नहीं करना, रिजल्ट का इंपैक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि शेयर अभी इस चार्ट पे हमें सपोर्ट जो दिख रहा है वो दिख रहा है आपको 150 पे आपको सपोर्ट दिख रहा है, एक सौ उनचास एक सौ पचास के बीच में सपोर्ट है। अगर वो सपोर्ट पे होल्ड करके वापस से आप ट्रेडिंग की तरफ जाता तो इसमें डेफिनेटली बाय करेंगे। बट मुझे लगता है ये जैसी एक सौ उनचास के लेवल तोड़ेगा तो ये आपको यहाँ से एक सौ उनचास तोड़ने के बाद ये आपको एक सौ चालीस तक के लेवल आपको इजी तरीके से दिखा देगा। अभी का मेरा मानना है इसे अवॉइड करिए, आपके पोर्टफोलियो में है तो इसे निकल जाइए, क्योंकि अच्छी खासी गिरावट को इंडिकेशन दे रहा है अभी के टाइम पे। और देखेंगे ये अब ये हंड्रेड डेज वन फिफ्टी और टू हंड्रेड एम ए के नीचे ही ट्रेड कर रहा है। और I M S C D देखिए पूरा स्लाइटली अप क्लोजिंग की तरफ जा रहा है। ये देखिए क्रॉस मूविंग जैसी होगी तो और गिरावट देखने को मिलेगी। ये शेयर अब मेरे को लगता है यहाँ से एक सौ चालीस तक के लेवल आपको एक हफ्ते के अंदर ईजी तरीके से दिखा देगा। ये शेयर रिजल्ट का इंपैक्ट मिलेगा। मैं चार्ट पे जो क्लोजिंग वाइज पे जो इंडिकेशन दिख रहे हैं तो यहाँ से और गिरावट को इंडिकेशन दे रहा है। मेरी फ्रेश बाइंग की बिल्कुल भी आपको व्यू नहीं है, तो फ्रेश बाइंग को अवॉइड करिए। अगर आपके पास ऊपर लेवल पर से होल्ड कर सकते तो होल्ड करिए, बट अभी से यहाँ से ये अगर ये एक सौ पचास उनचास के बीच में होल्ड कर गया तो कर गया, अदरवाइज वहाँ से ब्रेक करा तो कर गया। ये ब्रेक एक सौ चालीस से एक सौ तीस तक के लेवल आपको इसी तरीके से दिखा देगा। आई होप ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.